नमस्कार, PP news line के Prime Time में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। जम्मू में 18 से 45 वर्ष की आयु वर्ग में हाई रिस्क ग्रुप का टीकाकरण आज से हुआ शुरू। मंजिलें कैरियर गाइडेंस पोर्टल के प्रति छात्रों को जागरूक करने बारे सभी जिला मुख्य शिक्षा अधिकारियों को दिए गए निर्देश। जम्मू कश्मीर के पॉलिटेक्निक कॉलेजों में इंजीनियरिंग के डिप्लोमा कोर्स में दाखिलों को लेकर स्थिति असमंजस में। और लद्दाख में बेहतर प्रबंधन के चलते मरीजों को ठीक होने का 90% दर बरकरार। अब समाचार विस्तार से। पहले एक नजर आज के मुद्दे पर।
मुद्दा ये है कि जम्मू कश्मीर के अंदर लॉकडाउन चल रहा है। इस लॉकडाउन के दौरान सुबह 6 बजे से लेके 10 बजे तक जितनी भी ज़रूरी चीज़ें खरीदने के लिए दुकानें खुली होती हैं और उसके साथ साथ बैंक जो है 10 बजे से लेके 2 बजे तक उनकी ट्रांजैक्शन होती है। जिनको ज़रूरी काम पड़ता है, बैंक में पैसा निकालना है, भेजना है, वो कर रहे हैं। लेकिन मुद्दा सबसे बड़ा ये है कि वेस्टर्न यूनियन वो भी एक बैंकिंग ऑर्गेनाइजेशन है। कईयों के बाहर रिश्तेदार हैं, आप बाप है, बेटे को पैसे, पर परिवार को पैसे भेज रहा है, बेटा है अपने माँ बाप को वहाँ से पैसे भेज रहा है, भाई है तो अपने छोटे भाई को वहाँ से पैसे भेज रहा है। लेकिन इस लॉकडाउन के दौरान वेस्टर्न यूनियन बंद पड़ी हुई है और बहुत से परिवार ऐसे हैं जिनको पैसों की सख्त ज़रूरत है। उनका गुजारा उन पैसों पर डिपेंड करता है कि उनका बेटा बाहर से भेजता है और उन पैसे निकलवा कर वो अपनी ज़रूरत की चीज़ें खरीदते हैं। लेकिन 15 दिन से वेस्टर्न यूनियन बंद पड़ी हुई है और सरकार इसकी ओर गौर नहीं कर रही।
कोरोना संक्रमण के कारण जम्मू में लगातार हो रही मौतों से एक बार फिर से राजकीय मेडिकल कॉलेज जम्मू कटघरे में है। यहाँ हर दिन औसतन 15 मरीजों की मौत हो रही है। मरीज सुविधाएं कम होने की शिकायत कर रहे हैं, लेकिन जम्मू स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर हमेशा ही कश्मीर के मुकाबले पिछड़ा हुआ है। कश्मीर के दूरदर्शी नेताओं ने वर्षों पहले ही श्रीनगर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की तर्ज पर सुविधाएं बना ली थीं, लेकिन जम्मू की किसी ने सुध नहीं ली और यहाँ पर मरीज सुविधाओं के लिए अभाव में दम तोड़ते रहे। प्रधानमंत्री कार्यालय के राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने प्रशासन से कहा है कि जम्मू कश्मीर में वैक्सीनेशन को तेजी देने के लिए जम्मू व श्रीनगर नगर निगमों के सदस्यों के साथ अन्य जनप्रतिनिधियों की भी मदद ली जाए। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जम्मू व श्रीनगर नगर निगम के मेयर, डिप्टी मेयर व अन्य कुछ प्रतिनिधियों से बैठक कर जोर दिया कि वे कोरोना के खिलाफ मुहिम को तेजी देने के लिए योगदान दें। उन्होंने कहा कि वैक्सीनेशन की मुहिम को जन आंदोलन बनाने के लिए जरूरी है कि नगर निगमों के प्रतिनिधि अपना पूरा सहयोग दें।
जम्मू में 18 से 45 साल के आयु वर्ग में हाई रिस्क ग्रुप का टीकाकरण अभियान आज से, यानी कि वीरवार से शुरू हो गया। ये टीकाकरण सिर्फ जम्मू जिले में ही हो रहा है। अन्य जिलों को अभी इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। इसके लिए वैक्सीन पहले से ही आ गई थी, लेकिन कर्मचारियों को भी प्रशिक्षण दिया गया था। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के अधिकारियों के अनुसार 18 से 45 साल के आयु वर्ग के लोगों को अब कोविशील्ड वैक्सीन दी जाएगी। ये वैक्सीन अभी सिर्फ हाई रिस्क ग्रुप वालों को ही दी जाएगी। इसमें स्ट्रीट वेंडर, विधवाएं, सेना के परिवार के सदस्य, दिव्यांग, दुकानदार और वह लोग जो किसी बीमारी से पीड़ित हैं, उन्हें ये वैक्सीन दी जाएगी। जम्मू कश्मीर के पॉलिटेक्निक कॉलेजों में इंजीनियरिंग के डिप्लोमा कोर्स में दाखिले को लेकर असमंजस बना हुआ है। पहले दाखिला Board of Professional Entrance Examination करता था, लेकिन इस अकादमिक सत्र 2021-22 से कौशल विकास विभाग ने दाखिले करने के लिए कहा गया था। मई महीना आधे से ज़्यादा बीत गया है, मगर अभी तक दाखिले को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है। पिछले साल कोरोना से उपजे हालात के कारण Board of Professional Entrance Examination ने एंट्रेंस टेस्ट नहीं किया गया था और 10वीं कक्षा के अंकों के मेरिट के आधार पर ही दाखिले किए गए थे। पिछले साल इन दाखिलों के बाद कौशल विकास विभाग, जिसका पहले नाम तकनीकी शिक्षा विभाग हुआ करता था, ने दाखिला प्रक्रिया को करने के लिए कहा था। हालांकि इस समय सारे शिक्षण संस्थान बंद हैं और लॉकडाउन चल रहा है, परंतु कौशल विकास विभाग दाखिलों को लेकर कोई अधिसूचना जारी नहीं कर पाया है। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में बेहतर प्रबंधन से कोरोना का सामना करने की कार्रवाई से क्षेत्र में मरीजों के ठीक होने पर 90% दर बरकरार है। लद्दाख में एक ओर यहां कोरोना के 130 नए मामले सामने आए, वहीं दूसरी तरफ 134 मरीज ठीक भी हुए हैं। अब तक लद्दाख के लेह व कारगिल जिलों में कोरोना से 16,582 लोगों को संक्रमण हुआ। इनमें से 14,875 मरीज ठीक हुए हैं। कोरोना संक्रमण के कारण अब तक लद्दाख में 165 लोगों की मौत हो चुकी है। स्कूल शिक्षा विभाग का मंजिली कैरियर गाइडेंस पोर्टल छात्रों के लिए उपयोगी व सरकार के लिए महत्वाकांक्षी अभियान है। विभाग ने पिछले वर्ष पोर्टल की शुरुआत की थी। इसका मुख्य उद्देश्य छात्रों को कैरियर से संबंधित हर प्रकार की जानकारी मुहैया करवानी थी। शिक्षा विभाग ने यूनिसेफ इंडिया के सहयोग से इस पोर्टल को शुरू किया था। पोर्टल के महत्व को देखते हुए विभाग ने बुधवार को आदेश जारी कर सभी जिला मुख्य शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया है कि वह बच्चों को इस पोर्टल का उपयोग करने के प्रति जागरूक करें, ताकि उन्हें करियर से संबंधित हर सुझाव मिल सके। 9वीं व 12वीं कक्षा के स्टूडेंट के लिए इस पोर्टल को शुरू किया गया है।
ग्रामीण क्षेत्रों में भी कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है। इन क्षेत्रों में भी कोरोना कर्फ्यू को प्रभावी तरीके से लागू करने के लिए पुलिस ने सख्ती बढ़ा दी है। पुलिसकर्मी गांव-गांव में जाकर गश्त कर रहे हैं। लोगों को बेवजह घर से बाहर नहीं आने दिया जा रहा। गांव के लोग ग्रुप बनाकर बैठ रहे हैं, जिन्हें पुलिस डंडा दिखाकर खदेड़ रही है। कई गांव में युवा क्रिकेट खेल रहे हैं, इस पर भी पुलिस ने कार्यवाही की है। दुकानों को बंद कराया जा रहा है। बुधवार और वीरवार को एसपी हेडक्वार्टर रमनीश गुप्ता ने सीमांत इलाकों का दौरा किया। वहां आरएसपुरा और सुचेतगढ़ बॉर्डर की पुलिस चौकियों और थानों में पहुंचे और पुलिस के बंदोबस्त का जायजा भी लिया। जिले में आए दिन कोरोना से हो रही मौतों से बने चिंता के माहौल के बीच प्रशासन का कहना है कि पीड़ितों द्वारा संक्रमण के लक्षण दिखने पर तुरंत इलाज नहीं करवाने की वजह से मौत का आंकड़ा बढ़ा है, क्योंकि अधिकांश लोग कोरोना के लक्षण दिखने पर घरों में ही स्वयं ही ठीक होने का इंतजार करते रहते हैं। जब हालत गंभीर हो जाए तो इलाज के लिए अस्पताल पहुंचते हैं। तब तक ऐसे कुछ लोगों के शायद स्वस्थ होने की संभावना कम हो रही है। दरअसल बुधवार को जिले में कोरोना महामारी को लेकर प्रशासन द्वारा किए गए प्रबंधन को लेकर पत्रकारों के समक्ष डीसी राहुल यादव ने जानकारी साझा की। उन्होंने कहा कि महामारी में जरा भी लापरवाही न बरतें और तुरंत इलाज शुरू करवाएं। महामारी में सभी को सतर्कता बरतनी चाहिए। अगर इस दौरान लापरवाही बरत रहे हैं तो उसका परिणाम खतरनाक हो सकता है। स्वयं भी ऐसा करें और दूसरों को भी लगातार जागरूक करें। मुश्किल घड़ी में सभी से समन्वय बनाकर इस महामारी रूपी जंग से जीतना है। उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन अपने स्तर पर दिन रात कोरोना से बने हालात पर नजर रखे हुए है। जो भी जरूरी कदम उठाने की जरूरत है उसमें जरा भी देरी नहीं कर रहा है। इसी के चलते पिछले कुछ दिनों से जिले में बने हालात में कुछ हद तक सुधार दिखा।
अब वक्त हो चला है ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
जम्मू में 18 से 45 साल की आयु वर्ग में हाई रिस्क ग्रुप का टीकाकरण अभियान आज से शुरू हुआ। इसके अनुसार 18 से 45 साल की आयु वर्ग के लोगों को आज कैनाल रोड में कोविशील्ड वैक्सीन दी गई। ये वैक्सीन अब सिर्फ हाई रिस्क वाले लोगों को ही दी गई। इसमें स्ट्रीट वेंडर, विधवाएं, सेना के परिवार के सदस्य, दिव्यांग, दुकानदार और वो लोग शामिल थे जो किसी बीमारी से पीड़ित हैं।
मीरा साहिब पुलिस थाने के अधीन गांव सिंबल कैंप में बुधवार को पुलिस तथा प्रशासन के लोगों को शिकायत मिली थी कि कोरोना कर्फ्यू के नियमों की सरेआम धज्जियां उड़ाकर सिंबल कैंप के कुछ युवक भीड़ एकत्रित कर क्रिकेट मैच खेल रहे हैं। मौके पर नायब तहसीलदार मीरा साहिब तथा पुलिस के अधिकारी पहुंचे और उन्होंने सरकार द्वारा जारी गाइडलाइंस के बारे में उनको अवगत करवाया। इसी बीच कवरेज कर रहे एक निजी पोर्टल के पत्रकार गगनदीप सिंह व उसके सहयोगी महेंद्रपाल सिंह पर कुछ युवाओं ने हमला कर दिया। जम्मू जिले के लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया नहीं किए जाने पर आज traders federation warehouse Nehru market द्वारा प्रेस मीट की गई, जिसमें उन्होंने स्वास्थ्य विभाग के कमिश्नर सेक्रेटरी अटल डुल्लू को सवालों के घेरे में खड़ा किया।
हेल्थ डिपार्टमेंट के कमिश्नर सेक्रेटरी श्री अटल डुल्लू जी ऑफिस में बैठ के सर्कुलर निकालते हैं कि सीनियर डॉक्टर वार्ड में जाके दौरा करें। मैं समझता हूं ऐसे अफसरों को बर्खास्त करना चाहिए। इतिहास के एक पन्नों में लिखा जाएगा कि सितंबर 2018 में जब डुल्लू साहब ने ज्वाइन किया, जब पहली वेव आई कोविड-19 की, जब पहली वेव आई तो इतनी लोगों की मौत हुई और उससे सबक ना लेते हुए जब दूसरी वेव आई तब हमारे एडवाइज़र भटनागर साहब और हमारे हेल्थ कमिश्नर डुल्लू साहब के नेतृत्व में इतने लोगों की मौतें हुई। दवाइयों की किल्लत है और जो पॉजिटिव आते हैं और जिन लोगों के पास दवाइयाँ नहीं ले सकते हैं वो इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं और उनको जो है दवाइयाँ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी और उनके घरों में पहुंचाई जाएंगी। और आप सबका धन्यवाद है कि आप आपने जो है कीमती समय निकाला। और अगर आप चाहें तो नीचे हमारा वार रूम तैयार है, उसमें राशन भी पड़ा है, हमारे ऑक्सीजन सिलेंडर भी पड़े हैं और बाईपैप मशीनें पड़ी हैं और हमारे जो भी दवाइयाँ पड़ी हैं और सैनिटाइज और जो भी ज़रूरत है लोगों को वो हम प्रोवाइड करने के लिए तैयार हैं।
Tanveer Hussain, provisional youth vice president Jammu द्वारा आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, जिसमें उन्होंने प्रशासन पर आरोप लगाते हुए कहा कि प्रशासन ने कितने सारे वादे किए, लेकिन सब वादे खोखले नजर आ रहे हैं।
डीडीसी चुनाव हुए, उसमें नुमाइंदों को चुना गया, लेकिन इस कोरोना महामारी के दौरान एक भी नुमाइंदा नजर नहीं आ रहा। इस मौके पर लोगों को इन चुने हुए नुमाइंदों की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि वह भुखमरी का शिकार हो रहे हैं, लेकिन उनकी सुध लेने अभी तक कोई नहीं आया। उन्होंने उपराज्यपाल प्रशासन से मांग की है कि जल्द से जल्द इन लोगों की समस्या का हल किया जाए ताकि इन्हें राहत मिल सके।
इस वक्त चाहिए उनको तो जो भी मेहनतों की तनख्वाह उनको मिलती है वो सारी लोगों को दे दे, ताकि उनके जो लोगों ने उनको बनाया है, जिन लोगों अवाम ने उनको चुना हुआ है, उनको इस वक्त वो तनख्वाह अपनी जो है वो वहाँ पे रिलीफ फंड में दे के लोगों तक पहुँचानी चाहिए थी। लोगों को आटा पहुँचाए, चावल पहुँचाए, तेल पहुँचाए, वो उनका काम है इस टाइम कि लोगों को काम आना चाहिए। लेकिन हमने ये देखा ही नहीं, इसलिए अफसोस हम करते हैं इस टाइम जो महामारी चल रही है, इस टाइम भी अगर लोगों के साथ वो शाना बशाना साथ नहीं देंगे तो ये बहुत बड़ा अफसोसनाक।
भारतीय जनता पार्टी के यूथ विंग द्वारा रक्तदान की मुहिम को जारी रखते हुए आज भी एसएमजीएस अस्पताल में अरुण देव सिंह, कपिल व अन्य कार्यकर्ताओं की अगुवाई में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। इस मौके पर मेयर चंद्रमोहन गुप्ता खास तौर पर उपस्थित थे।
हॉस्पिटलों के अंदर जा रहे हैं, हर एक आदमी अपना अपना दायित्व इस वक्त निभा रहा है, चाहे वो एनजीओ हैं, चाहे हमारे सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, हमारे ट्रेड एसोसिएशन हैं, हर एक आदमी इस वक्त लगा हुआ है ताकि हम जो इस ये कोरोना वायरस है ना, हमने कोरोना को हराना है, हमने जीतना है। उसी के साथ वो दिन दूर नहीं, जिस तरह पिछले साल भी हमने कोरोना को भगाया था, आने वाले समय में भी वो दिन जल्दी आएगा। डेथ रेट को भी शहर में कम करना है। हमारा जो पैरामेडिकल स्टाफ हैं, डॉक्टर्स हैं, सीनियर्स हैं, जिस तरह काम कर रहे हैं, मैं जब आया यहाँ डॉक्टर्स काम कर रहे हैं, इनको सल्यूट है। अपने बच्चे छोड़ के, अपने घर बार, अपने पेरेंट्स छोड़कर किस तरह का ये काम करते हैं। कई डॉक्टर कई कई दिन घर नहीं जाते हैं।
PP news line के Prime Time के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP news line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।